Hello everyone, welcome to JK Exam Cracker. आज का ये वीडियो होने वाला है एमसीक्यूज़ पर। Preamble of Indian Constitution पर हम 30 एमसीक्यूज़ लेकर आए हैं। इसका जो लेक्चर है वो ऑलरेडी अपलोड हो चुका है इसी चैनल पर, आप वो वाले देख लो। वो देखने से क्या होगा, एक बार आप पढ़ लोगे तो यहाँ पर जो भी क्वेश्चन आपके सामने आएगा you will be confident कि इसका आंसर क्या होने वाला है। तो अब जो भी मैं आपसे सवाल पूछूंगी उसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना है। लेकिन मैं आपके आंसर्स देख रही थी और आपने आंसर्स कैसे दिए हैं। फॉर एग्जांपल, ये क्वेश्चन का आंसर है सी, तो आपने आंसर देने के बाद इसको पोस्ट कर दिया और फिर जब सेकंड क्वेश्चन आया तो आपने उसका आंसर जो भी है वो अलग से नए कमेंट में लिखा। तो आपको ऐसे आंसर्स नहीं देने हैं, आपको अपने एक ही कमेंट में एडिट करना है और वहीं पर अपने थर्टी क्वेश्चंस के आंसर देना है। एंड then and में आपको टोटल स्कोर लिखना है, जो भी आपका टोटल स्कोर रहा होगा। आपको आंसर्स ऐसे देने हैं। इससे क्या होगा, मुझे पता चलता रहेगा कि एक पर्सन का स्कोर कितना है और जो वाला क्वेश्चन आपका गलत हुआ है उसके आगे आपको क्रॉस लगाना है। फॉर एग्जांपल टू का आंसर आपने बी दिया है बट एक्चुअली में इसका आंसर डी है, तो फिर आपको आगे क्रॉस का निशान लगाना है। इससे हमें पता चलेगा कि आपको कहाँ पर दिक्कत आ रही है, कौन सा क्वेश्चन आपसे सॉल्व नहीं हो पा रहा है, राइट। तो ये कुछ छोटी सी बातें थी जो मैं आपको बताना चाहती थी। तो अब चलो हम अपना जो एमसीक्यूज़ है उसको पढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारे पास, इनमें से कौन सा वर्ड हमारे प्रियम्बल में नहीं लिखा हुआ है? सॉवरन, सोशलिस्ट, डेमोक्रेटिक, इंडियंस। इन तीनों ही वर्ड्स का मीनिंग मैं Preamble of Indian Constitution जो लेक्चर आया है उसमें बता चुकी हूँ, तो मीनिंग आप वहाँ पर देख लेना। अब इनमें से कौन सा वर्ड मेंशन नहीं है, वो है इंडियंस। इंडियन वर्ड यहाँ पर मेंशन नहीं है। जो प्रियम्बल का टेक्स्ट है वो आपको याद रखना है। आपको कभी इंटरव्यू में पूछ लिया जाएगा अगर कभी आप इंटरव्यू देते हैं, या फिर आपसे प्रियम्बल के उस पोर्शन में से बहुत सारे क्वेश्चन बन सकते हैं जो मैं आगे आपको कराऊंगी भी, बट आपको वो टेक्स्ट एकदम याद होना चाहिए। वो टेक्स्ट क्या है आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए। जिसको टेक्स्ट याद नहीं है वो मुझे सर्च करके भी कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। इससे क्या होगा, आपको भी चीज़ें याद रहेंगी लंबे लंबे टाइम तक, राइट। तो इसका आंसर है डी। इंडियंस जो वर्ड है वो हमारे प्रियम्बल में मेंशन नहीं है कहीं पर। तो हमारा जो टेक्स्ट है वो क्या है, we the people of India having solemnly resolved to constitute India into a sovereign, socialist, secular, democratic republic and to secure to all its citizens, right. इसके बाद इसमें जस्टिस दिए हैं। जस्टिस तीन टाइप के इसमें बताए हैं, social, economic and political. Then liberty है वो पांच टाइप की दी है, liberty of thought, expression, belief, faith and worship. इसके बाद इक्वालिटी टू टाइप्स की बताइए, equality of status and of opportunity and to promote among them all. इसके बाद फ्रैटर्निटी है जो टू टाइप्स की है, assuring the dignity of the individual and unity and integrity of the nation. Last का जो स्टेटमेंट है वो इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, in our constituent assembly this, कौन से दिन, ट्वेंटी Of November 1949 do hereby adopt, enact and give to ourselves this constitution. तो ये जो टेक्स्ट है हमारे प्रियम्बल का, ये आपको याद होना चाहिए। इसमें से बहुत सारे क्वेश्चंस बन सकते हैं और प्रीवियस एग्जाम्स में बने भी हैं। तो ये था हमारा टेक्स्ट टू द प्रियम्बल. अब जो ये प्रियम्बल है, प्रियम्बल है क्या, ये मैं आपको प्रियम्बल वाले लेक्चर में पढ़ा चुकी हूँ, फिर भी मैं आपको बता देती हूँ। एन ए पालकीवाला ने कहा है कि जो प्रियम्बल है ये आइडेंटिटी कार्ड है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का। जैसे हमारा अपना एक आइडेंटिटी कार्ड होता है, उसमें क्या क्या लिखा होता है, आपका नाम, आपका जेंडर, आपकी एज, आप कहाँ से हो, आप कहाँ रहते हो, आपकी पेरेंटेज, ये सब चीज़ें, मेन मेन चीज़ें आपके आइडेंटिटी कार्ड में मेंशन होती है। वैसे ही हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में जो भी इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं, जो भी इम्पोर्टेंट वैल्यू है, जो भी हमारे ऑब्जेक्टिव्स हैं, इनको प्रियम्बल में लिखा गया है। ठीक है, तो ये हो गया हमारा प्रियम्बल। सेकेंड क्वेश्चन हमारे पास है, इनमें से कौन सी स्टेटमेंट ट्रू नहीं है। ट्रू नहीं है यानी जो स्टेटमेंट फॉल्स है। आपको यहाँ पर अच्छे से पढ़ना है, यहाँ पर नहीं पढ़ोगे तो क्वेश्चन गलत होने के चांसेस हैं। पहली स्टेटमेंट है, the date of implementation of the Indian constitution is November 26 1949। हमारे संविधान की इम्प्लीमेंटेशन की डेट यहाँ पर बताई है 26 नवंबर 1949। सेकंड स्टेटमेंट है, जो सेक्युलर वर्ड है उसको फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के तहत ऐड किया गया था। और ये जो फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है ये कब हुआ था? 1976। इसके बाद लास्ट स्टेटमेंट इसमें है कि सोशल, इकोनॉमिक और पॉलिटिकल जस्टिस हमने रशियन रेवोल्यूशन से लिए हैं, रशियन रेवोल्यूशन ऑफ 1917। इसमें से कौन सी स्टेटमेंट फॉल्स है? देखो ये भी ठीक है, ये भी ठीक है, ये भी ठीक है। फॉल्स स्टेटमेंट ये है, फॉल्स स्टेटमेंट ये है क्योंकि इम्प्लीमेंट नहीं किया था हमने, हमने इस दिन अपने कॉन्स्टिट्यूशन को अडॉप्ट किया था। ठीक है, तो it was adopted on this date, not implemented. तो इसका जो आंसर होगा वो होगा ए। क्वेश्चन नंबर थ्री है, which statement is not correct in case of sovereign India. Sovereign का मतलब क्या होता है? जब आपके डोमेस्टिक और इंटरनेशनल अफेयर्स आप खुद डिसाइड करते हैं, आप खुद डिसीजंस लेते हो, किसी का कंट्रोल नहीं होता है आप पर। ठीक है, तो इसमें से कौन सी स्टेटमेंट नॉट करेक्ट है? नॉट करेक्ट का मतलब क्या है? यहाँ पर भी फॉल्स है। तो पहला जो आपका स्टेटमेंट है वो है India is not dependent on any country, Bharat किसी और देश पर डिपेंड नहीं है। सेकंड है India is not a colony of any other country, Bharat किसी और देश की कॉलोनी नहीं है। थर्ड स्टेटमेंट है India can give any part of its country to any other country, भारत अपने देश का कोई भी पार्ट किसी और देश को दे सकता है। And the third and the last one is India is obliged to obey the UN in its internal affairs. India जो है उसको मानना ही पड़ेगा यूएन जो भी हमारे इंटरनल अफेयर्स में डिसीजन लेगा। इसमें से सही स्टेटमेंट कौन सी है? देखो, हम किसी पर डिपेंडेंट नहीं है, ये बिल्कुल सही है। हम किसी की कॉलोनी भी नहीं है। 1947 तक हम ब्रिटिशर्स की कॉलोनी थी, बट फिर हम आज़ाद हो गए 1947 को। द थर्ड स्टेटमेंट is हम अपनी टेरिटरी का कोई भी पार्ट किसी को दे सकते हैं। It is absolutely correct, क्योंकि ये हमारी खुद की मर्ज़ी है, हम दें चाहे किसी से कोई पार्ट लें, किसी ट्रीटी में, किसी वॉर में, तो ये हमारी खुद के डिसीजंस होंगे। लास्ट वन इज़ इनकरेक्ट, क्योंकि हम ऑबिलाइज नहीं करते हैं, मतलब कि ये कंपलसरी नहीं होता है हमें कि हमें मानना ही मानना है जो भी यूएन कहेगा। स्पेशली यहाँ पे इंटरनल अफेयर्स का, इंटरनल अफेयर्स में तो किसी का इंटरफेरेंस हो ही नहीं सकता है जो भी सॉवरन देश है, ठीक है। तो इसका जो आंसर है वो है डी। अब है हमारे पास fourth, K M Munshi was related to. K M Munshi किससे रिलेटेड है? Constitution draft committee, preamble committee, public account committee या फिर none of the above. Doctor K M Munshi जो है ये कॉन्स्टिट्यूशन ड्राफ्ट कमेटी से रिलेटेड है। जब मैंने आपको ये चैप्टर पढ़ाया था वहाँ पर मैंने कुछ कमेटीज़ बताई थी और उनके हेड्स बताए थे, और मैंने आपको ये भी कहा था कि आपको मैच करने के लिए दे देंगे कि कौन किसको हेड कर रहा था। तो वहीं पर के एम मुंशी जो थे उनके पास order of the business committee थी जिसको वो हेड कर रहे थे। तो यहाँ पे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा है तो इसका आंसर है ए। क्वेश्चन नंबर फाइव है, इनमें से कौन से साल में बेरूबरी केस जो है वो हुआ था? 1972, 1976, 1970, 1960। इसका जो सही आंसर है वो है 1960। बेरूबरी यूनियन केस 1960 में हुआ था। इस केस में एक्चुअली क्या था, सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि जो प्रियम्बल है वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट नहीं है। बेरूबरी यूनियन केस में ये कहा था। तो आपको ये भी याद रखना है कि क्या कहा था और किसके रिलेटेड है, प्रियम्बल के रिलेटेड है, फंडामेंटल राइट के रिलेटेड है, एजुकेशनल पॉलिसी के रिलेटेड है। ऐसे क्वेश्चन फ्रीक्वेंटली बन जाते हैं और इसका साल भी आपको याद रखना है 1960। छठा क्वेश्चन हमारे पास है, सेक्युलर का ट्रू मीनिंग क्या है? सभी रिलीजन्स सरकार की नज़र में इक्वल होंगे। जो सरकार है वो माइनॉरिटीज़ के रिलीजन को स्पेशल इंपॉर्टेंस देती है, या फिर सरकार किसी एक रिलीजन को प्रमोट करती है, या फिर इनमें से कोई भी नहीं। इसका जो सही आंसर है वो है कि सरकार की नज़र में सभी रिलीजन्स बिल्कुल इक्वल है। सरकार किसी भी माइनॉरिटी को स्पेशल इंपॉर्टेंस नहीं देती है उनके रिलीजन को, और सरकार किसी एक रिलीजन को प्रमोट भी नहीं करती है। भारत में किसी भी रिलीजन से ऊपर कॉन्स्टिट्यूशन है, because constitution is a supreme law of the land. ठीक है, तो इसका जो सही आंसर है वो है ए।
क्वेश्चन नंबर सेवन है, सोशल इक्वालिटी का क्या मतलब है हमारे भारत के संविधान में? लैक ऑफ अपॉर्चुनिटीज़, आपको कोई अपॉर्चुनिटीज़ नहीं मिलती हैं। लैक ऑफ इक्वालिटी, कोई इक्वालिटी नहीं है, कोई बराबरी नहीं है। Equal opportunities for all sections of the society, सभी सेक्शंस की सोसाइटी को बिल्कुल इक्वल अपॉर्चुनिटी मिलती है हमारे सोसाइटी में, या फिर इनमें से कुछ भी नहीं। तो ऑब्वियसली बात है, इसका जो सही आंसर है वो है सी। ये तो कॉमन सेंस की बात हो गई, तो आपको इसका आंसर लगाना आना चाहिए। इसका आंसर है सी। क्वेश्चन नंबर एट है हमारे पास, इनमें से किस पर्सनालिटी ने कहा था जो प्रियम्बल है वो की नोट है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का? Options are Ernest Barker, Jawaharlal Nehru, B R Ambedkar, Nelson Mandela. इसका जो सही आंसर है वो है अर्नेस्ट बार्कर। इन्होंने कहा था कि preamble is a key note to the constitution. आप मुझे बताइए कि नेल्सन मंडेला कौन है। नेल्सन मंडेला के बारे में आप मुझे कोई पाँच पॉइंट्स बताइए कमेंट सेक्शन में। हिंट्स मैं आपको दे देती हूँ। इनके टाइम ड्यूरेशन में बहुत इंपॉर्टेंट मोमेंट चला था। ये किसी देश के राष्ट्रपति भी रह चुके हैं। इनको नोबेल पीस प्राइज़ भी मिल चुका है। और जिस देश के ये राष्ट्रपति रहे हैं उस देश में ब्रिटेन की कॉलोनी थी, मतलब वो देश ब्रिटेन की कॉलोनी रह चुका है। ठीक है, तो नेल्सन मंडेला के बारे में आपने कोई पाँच पॉइंट्स मुझे बताने हैं। अगर आपको नहीं पता है तो आप गूगल करके भी कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। इससे क्या होगा, चीज़ें आपको लंबे टाइम तक याद रहेंगी। देखिए, जो भी सवाल मैं आपसे पूछती हूँ उसका आंसर ज़रूर दीजिए। इससे मुझे लगता है कि आप कोऑपरेट कर रहे हो, आपको इंटरेस्ट है पढ़ने में। और ये जो हमारा कम्युनिकेशन है ना, ये टू वे होना चाहिए, यूनिडायरेक्शनल नहीं होना चाहिए। तो इससे क्या होता है, मुझे पता लगता है कि आप इंटरेस्ट ले रहे हो और मैं उसी हिसाब से फिर प्रिपेयर करके आऊँगी और आपको उतना ही बढ़िया बढ़िया कंटेंट प्रोवाइड करूँगी। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नाइन है हमारे पास, इनमें से कौन सी स्टेटमेंट सही है? पहली statement, in the Berubari case Supreme Court ने कहा कि प्रियम्बल जो है वो संविधान का पार्ट नहीं है। केशवानंद भारती केस में कहा सुप्रीम कोर्ट ने कि ये प्रियम्बल जो है वो पार्ट है संविधान का। Preamble of the Indian constitution जो है वो कनाडा के कॉन्स्टिट्यूशन से हमने लिया है, या फिर none of the above. Actually इसमें आपने ट्रू नहीं बताना है, इसमें आपने not true बताना है। तो यहाँ पे टाइपिंग में थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है। तो पहला बिल्कुल सही है, बेरुबारी यूनियन केस 1960 में हुआ था, जिसमें कोर्ट ने कहा था कि प्रियम्बल कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट नहीं है। फिर केशवानंद भारती केस हुआ 1973 में। 1973 में हमारी सरकार ने प्रोजेक्ट टाइगर चलाया था, टाइगर की पॉपुलेशन को प्रोटेक्ट करने के लिए। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि इस टाइम ड्यूरेशन में हमारे देश का प्रधानमंत्री कौन था। केशवानंद भारती केस में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि प्रियम्बल जो है वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट है। थर्ड स्टेटमेंट हमारे पास गलत है क्योंकि प्रियम्बल हमने कनाडा से नहीं लिया है, हमने ये यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका से लिया है। तो थर्ड स्टेटमेंट इसमें सही हो जाएगा। हमें not true पूछा है तो C is not true.
टेंथ क्वेश्चन हमारे पास है, जो लैंग्वेज है प्रियम्बल की वो हमने कौन से संविधान से लिया है। याद रखिए यहाँ पर लैंग्वेज बोला है, सिर्फ प्रियम्बल नहीं बोला है। अगर सिर्फ प्रियम्बल बोला होता तो इट इज़ यूएसए, लेकिन लैंग्वेज बोला है तो इट्स ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया से हमने लैंग्वेज लिया है अपने प्रियम्बल का। इलेवेंथ क्वेश्चन हमारे पास है, preamble to the Indian constitution ये संविधान का पार्ट नहीं है, ये इंडिकेट करता है हमें कौन से ऑब्जेक्टिव को अचीव करना है, ये हमें बताता है कि कॉन्स्टिट्यूशन की जो अथॉरिटी है उसका सोर्स कौन है, या फिर ये खुद ही एक सोर्स है संविधान की अथॉरिटी का। देखिए इसमें भी आपको क्या बताना है, सही क्या है, तो ये कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट नहीं है, ये गलत है। केशवानंद भारती केस में कहा था सुप्रीम कोर्ट ने कि preamble is a part of constitution. तो दूसरा जो है कि ये ऑब्जेक्टिव बताता है कि बिल्कुल सही है। प्रियम्बल वाले टॉपिक में मैंने आपको बताया था कि इसके क्या-क्या ऑब्जेक्टिव है, जस्टिस प्रोवाइड करना, लिबर्टी प्रोवाइड करना, इक्वालिटी, फ्रेटर्निटी। इसके बाद ये, ये भी बताता है कि कॉन्स्टिट्यूशन की अथॉरिटी का क्या सोर्स है। तो क्या सोर्स है, वो है we the people of India, हम लोग ही हमारे कॉन्स्टिट्यूशन की अथॉरिटी का सोर्स हैं। तो डी बिल्कुल गलत है, खुद प्रियम्बल कोई सोर्स नहीं है कॉन्स्टिट्यूशन का और ना ही ये लेजिस्लेचर को कोई पावर्स प्रोवाइड करता है। इसका जो आंसर होगा वो होगा B and C both are correct. Twelve हमारे पास है, the preamble of the Indian constitution secures justice, liberty, equality and fraternity. ये चारों चीज़ें हमारा प्रियम्बल, अ, इंडिया के सिटीजन्स को प्रोवाइड करता है। ऑप्शंस आपके पास है कि किसको प्रोवाइड करता है, सभी लोगों को प्रोवाइड करता है, या फिर वो लोग जो टेरिटरी ऑफ इंडिया में रह रहे हैं, या फिर सभी सिटीजन्स को प्रोवाइड करता है, या फिर जो भी टेरिटरी ऑफ इंडिया के सिटीजन्स हैं उनको प्रोवाइड करता है। तो ये जो है ऑल सिटीजन्स को प्रोवाइड करता है हमारा preamble, justice, equality, liberty and fraternity. C is the right answer of question number twelve. Question number 13 is the solemn resolution in the preamble of our constitution is made in the name of. जो हमारे, अ, प्रियम्बल का जो रेजोल्यूशन है वो किसके नाम पर बनाया गया है? पीपल ऑफ इंडिया के नाम पर, संविधान के नाम पर, इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट 1947 के नाम पर, या फिर इनमें से कोई भी नहीं। तो ये मैं अभी आपको बता चुकी हूँ that we the people of India obviously, so इसका जो आंसर होगा वो होगा 1, the people of India. Fourteenth question हमारे पास है, Preamble to the Constitution of India is not a part of Constitution, indicates the objective to be achieved, indicates the source from which the Constitution derives its authority, is a source of authority of the Constitution of India. I think ये क्वेश्चन मैंने अभी अभी डिस्कस किया है पीछे, तो आई थिंक ये रिपीट हो गया है, तो आप इस क्वेश्चन का आंसर मुझे दीजिए कमेंट सेक्शन में। बोला क्या गया है कि प्रियम्बल, अ, जो है वो क्या है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, पार्ट है या नहीं है, आपने बताना है। ऑब्जेक्टिव अचीव करने के बारे में बताता है कि नहीं, इसकी जो सोर्स ऑफ अथॉरिटी है वो क्या है, या फिर प्रियम्बल खुद ही एक सोर्स है, आपने इसमें से आंसर बताने हैं। तो इसका आंसर आप खुद कमेंट सेक्शन में दो।
क्वेश्चन नंबर 15 कह रहा है कि जो तीन टाइप के जस्टिस हमारे प्रियम्बल में मेंशन्ड है वो कौन से टाइप हैं? Social economic political, social economic religious, social religious political, religious economic political. ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये A I C A C I O के एग्जाम में पूछा गया था I think two years back. तो इसका जो सही आंसर है वो है social economic and political. A is the right answer of question number 15। और ये जो जस्टिस है ना तीन टाइप का, ये हमने रशियन रेवोल्यूशन ऑफ 1917 से लिया है। चलिए आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ लिबर्टी, इक्वालिटी एंड फ्रैटर्निटी हमने कहाँ से लिया है। ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और रिपीटेडली JKSSB, JKPSC और यूपीएससी जैसे एग्जाम्स में भी पूछा जा चुका है। क्वेश्चन नंबर 16 हमारे पास है, in which of the following cases Supreme Court ने कहा है कि preamble is a part of the constitution. Repeatedly मैं आपको अलग अलग फॉर्म में ये क्वेश्चन करवा चुकी हूँ। ऑप्शन है Berubari case of 1960, Golaknath case, Shankari Prasad case, Kesavananda Bharati case of 1976। तो कौन से वाले एक्ट में ये बताया था, केस में ये बताया था कि ये पार्ट है कॉन्स्टिट्यूशन का, वो था केशवानंद भारती केस ऑफ 1973 है ये, सॉरी सिक्स नहीं है, 1973। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, the preamble to the Indian constitution secures dignity of individual and unity and integrity of the nation, fundamental rights of all individual, fundamental rights to the citizens of India only, security of tenure to all government services. तो बहुत बेसिक सा क्वेश्चन है, ऑब्वियसली सर्वेंट्स की तो कोई बात ही नहीं है, गवर्नमेंट सर्वेंट्स की। फंडामेंटल राइट्स के बारे में भी कोई मेंशन नहीं है प्रियम्बल में। हाँ, dignity of individual and unity and integrity of nation, इसके बारे में मेंशन है। कहाँ पर मेंशन है? जो हम ऑब्जेक्टिव बता रहे हैं ना हमारे प्रियम्बल के टेक्स्ट में, fraternity, assuring the dignity of the individual and unity and integrity of the nation, वहाँ पर ये मेंशन है। इसका जो आंसर है वो है ऑप्शन ए। एटीन्थ क्वेश्चन हमारे पास है, the basic structure of the constitution of India is contained in. Basic structure तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में है वो इनमें से कहाँ पर मेंशन है? आर्टिकल 21, आर्टिकल 14, आर्टिकल 32 या प्रियम्बल। अच्छा, आर्टिकल 21 किससे डील करता है? राइट टू लाइफ से, right to life and personal liberty, और राइट टू प्राइवेसी भी इसी में आता है, राइट टू एजुकेशन भी इसी में आता है, राइट टू एनवायरनमेंट, बहुत सारे राइट आर्टिकल 21 में आते हैं। इसके बाद है आर्टिकल 14। आर्टिकल 14 किसकी बात करता है? राइट टू इक्वालिटी। और ये जो राइट टू इक्वालिटी है ये कौन से आर्टिकल से कौन से आर्टिकल तक है? 14 से 18 तक है। इसके बाद है आर्टिकल 32, ये हमें क्या कहता है? राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज़, और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट राइट है।
right to constitutional remedies. ठीक है, तो इन तीनों में मेंशन नहीं है बेसिक स्ट्रक्चर के बारे में, प्रियम्बल में मेंशन है बेसिक स्ट्रक्चर के बारे में, तो इसका जो आंसर होगा वो डी होगा। आप मुझे बताइए डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने कौन से आर्टिकल को heart and soul of the Indian constitution कहा था? कमेंट सेक्शन में इसका आंसर दो। क्वेश्चन नंबर 19 है, the idea of the preamble has been borrowed from the constitution of which of the following country. Preamble का जो आइडिया है वो हमने कौन सी फॉरेन कंट्री से बोरो किया है? Canada, USA, Britain, France. इसका जो सही आंसर है वो है यूएसए। क्वेश्चन नंबर 20 है, interpretative value of the preamble इनमें से कौन से केस में हमने डिस्कस किया था? Union of India versus Azadi Bachao Andolan, in the Berubari Union case, state of Gujarat versus Shantilal Mangaldas, none of the above. इसका जो सही आंसर है वो है in the Berubari Union case, जहां पर हमने बताया था preamble is not a part of the constitution 1960। ठीक है, तो आपको ये याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 21 कह रहा है at which part of constitution declare किया है इंडिया को sovereign, socialist, secular, democratic republic. इनमें से कौन सी जगह में ये सब मेंशन्ड है? Fundamental right, DPSP, preamble, fundamental duties. इसका जो सही आंसर है वो है preamble of the Indian constitution. ये पांचों चीज़ें वहाँ पर मेंशन है। आपको इनका सीक्वेंस भी याद रखना है, पहले सॉवरन है, फिर सोशलिस्ट है, फिर सेक्युलर है, डेमोक्रेटिक रिपब्लिक। आपको ऊपर नीचे करके दे देंगे और फिर आपको सीक्वेंस में लगाना है कि हमारे प्रियम्बल में ये कैसे मेंशन है। रिपीटेडली ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, तो आपको ये याद रखना है। तो इस वाले क्वेश्चन का जो आंसर था वो था प्रियम्बल। क्वेश्चन नंबर 22 कह रहा है the preamble of Indian constitution ये किस पर बेस्ड है? Philosophy of India, objective resolution, Indian culture, religious concept. तो इसका जो सही आंसर है वो है objective resolution. The preamble to the Indian Constitution is based on the objective resolution which is drafted on 13th December 1946 and moved by Pandit Nehru. किसने मूव किया था ये आपको याद रखना है, पंडित नेहरू ने, जवाहरलाल नेहरू ने, जो हमारे देश के पहले प्रधानमंत्री भी रह चुके हैं। इन्होंने इसको मूव किया था एंड इसको अडॉप्ट किया था चार, सॉरी, अडॉप्टेड ऑन ट्वेंटी सेकेंड जनवरी 1947 को इसको अडॉप्ट किया था ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन को। तो जो मैंने preamble of Indian constitution chapter पढ़ाया वहाँ पे मैंने डिटेल में डिस्कस किया, वहाँ पे जाके आप इसको पढ़ सकते हो।
ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन हमारे पास है, ये जो आइडियल है जस्टिस का, सोशल, इकोनॉमिक, पॉलिटिकल, जो हमारे प्रियम्बल में मेंशन है, ये हमने कहाँ से लिया है? French revolution, Russian revolution, American civil war, none of the above. इसका जो सही आंसर है वो है रशियन रेवोल्यूशन ऑफ 1917। ये मैं आपको बता चुकी हूँ। जब मेरी वर्ल्ड हिस्ट्री की लेक्चर्स आएंगी, जब मेरी वर्ल्ड हिस्ट्री की सीरीज़ आएगी, वहाँ पर ये सभी चीज़ें मैं आपको डिटेल में पढ़ाऊँगी। अभी फ़िलहाल के लिए आपको बस इतना याद रखना है, social, economic and political justice हमने रशियन रेवोल्यूशन से लिया था। द फर्स्ट कंट्री जिसने अपने रिटन कॉन्स्टिट्यूशन के लिए प्रियम्बल को अडॉप्ट किया वो कौन सी थी? यूएसए, इंडिया, ब्रिटेन, कनाडा। इसका जो सही आंसर है वो है यूएसए। यूएसए का कॉन्स्टिट्यूशन रिटन है, ब्रिटेन का कॉन्स्टिट्यूशन अनरिटन है, आपको ये याद रखना है। और इंडिया का भी कॉन्स्टिट्यूशन रिटन है। ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन, ऑर्डर में लगाना है आपको प्रियम्बल में, जैसे आपने इन वर्ड्स को देखा है। तो अभी मैंने पीछे आपको यही बताया था कि आपको इसका सीक्वेंस याद रखना है। चलो कमेंट सेक्शन में इसका आंसर दो। सबसे पहले क्या आएगा? सबसे पहले आएगा सॉवरन। तो यहाँ पर आपको देखना है वन टू थ्री फोर फाइव, तो नंबर वन, नंबर थ्री पे है हमारा सॉवरन। तो यहाँ पर कहाँ है? Three three three, B option यहाँ पर एलिमिनेट हो जाता है। सॉवरन के बाद है सोशलिस्ट। सोशलिस्ट का नंबर है टू, तो टू यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है, यहाँ पर नहीं है, तो ये भी एलिमिनेट हो जाएगा। इसके बाद आता है सेक्युलर नंबर फोर, तो नंबर फोर यहाँ पर है, यहाँ पर नहीं है। इसका जो आंसर होगा वो होगा ए। तो A is the right answer. Sovereign, socialist, secular, democratic, republic, ये सीक्वेंस है इसका जो हमारे प्रियम्बल में मेंशन्ड है। ट्वेंटी सिक्स्थ क्वेश्चन हमारे पास है, जो टर्म we है हमारे प्रियम्बल में, इसका क्या मतलब है? भारत की सरकार, supreme court, Indian parliament, the people of India. इसका जो आंसर है ऑब्वियसली वो है the people of India. Repeatedly ये मैं क्वेश्चन आपको करवा चुकी हूँ। D is the right answer. Twenty seventh question है, इनमें से कौन से केस में सुप्रीम कोर्ट ने रिजेक्ट कर लिया था अपना पहला ओपिनियन और ये कहा था कि प्रियम्बल जो है वो इंटीग्रल पार्ट है हमारे संविधान का? Berubari union case of 1960, Kesavananda Bharati case of 1973, both A and B, none of the above. अब देखो यहाँ पर ना दो ही केसेस के बारे में बताया। अब बेरुबारी यूनियन केस में तो कहा था कि ये पार्ट नहीं है, तो हमारे पास ये ऑप्शन बचता है, यहाँ पर इसका ऑप्शन यही होगा। तो जहाँ पर आपको दिया होगा L I C of India case 1995, और इसमें क्या बताया था, इस एक्ट में बताया था कि हमारा प्रियम्बल इंटीग्रल पार्ट है। ये जो इंटीग्रल पार्ट वाली वर्डिंग है वो इस वाले एक्ट में यूज़ हुई थी। केशवानंद भारती केस में क्या यूज़ हुआ था, बस इतना कि ये पार्ट है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का। लेकिन अब वहाँ यहाँ पर वो ऑप्शन नहीं है, तो इसका आंसर यहाँ पर बी हो जाएगा।
Twenty eighth question है हमारे पास, इनमें से कौन से केस में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था प्रियम्बल पार्ट नहीं है? रिपीटेडली ये क्वेश्चन मैंने आपको कराया, अभी आप इसका आंसर दोगे कमेंट सेक्शन में। Berubari Union case, Kesavananda, both A and B, none of the above. Second last question हमारे पास है, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन इंश्योर करता है justice in which of the following, social, economic, political, all of the above. इसका जो आंसर है वो है ऑल ऑफ द अबव। तीन टाइप के जस्टिस हमारे प्रियम्बल में मेंशन है, social, economic and political. The last question is preamble has been amended by which of the following act. इनमें से कौन से एक्ट में प्रियम्बल को हमने अमेंड किया है? Twenty seventh, forty fourth, forty second, fortieth. इसका जो आंसर है वो है forty second constitutional amendment act of 1976, ठीक है, जिसको मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी कहा जाता है क्योंकि इसमें बहुत सारी चेंजेस हुई थी। आपको मुझे बताना है इस टाइम पे कौन प्रधानमंत्री था, ये मैंने आपको शायद अभी पूछा पहले भी, तो इसका आंसर ज़रूर आपको देना है, ठीक है। और आपको ये भी याद रखना है कि प्रियम्बल को अभी तक सिर्फ एक ही बार अमेंड किया है forty second constitutional amendment act of 1976 में। और हमने क्या ऐड किया था इसमें, हमने तीन वर्ड्स इसमें ऐड किए थे। इन तीन वर्ड्स को आपने मुझे बताना है ये तीन वर्ड्स कौन से थे। लेक्चर में मैं आपको डिटेल में पढ़ा चुकी हूँ, अब आप इसके आंसर्स दो। मुझे उम्मीद है कि जितने भी बच्चों ने ये लेक्चर देखा, ये MCQs देखे, सभी बच्चे जितनों ने भी देखा होगा वो अपना स्कोर कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएंगे। और इसी के साथ ये MCQs का वीडियो मैं ख़त्म करती हूँ। नेक्स्ट वीडियो में हम लेक्चर पढ़ेंगे union and its citizen, union and its territories के बारे में, जो पार्ट वन में आता है और अंडर आर्टिकल वन से फोर। इसके बाद फिर हम सिटीजनशिप पढ़ेंगे जो पार्ट सेकंड में आता है, पाँच से पाँच से कौन से आर्टिकल तक आता है, ग्यारह आर्टिकल तक। फिर हम इन दोनों लेक्चर्स पर MCQs भी लेके आएंगे, थर्टी थर्टी MCQs। तो I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। नेक्स्ट वीडियो मैं लाऊंगी बहुत जल्द। तब तक के लिए stay tuned, stay safe, thank you.